नमस्कार दोस्तों, मैं हूं देवांग और साइबर वर्ल्ड में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज के वीडियो में हम एक बहुत ही अच्छी चीज़ सीखने वाले हैं जो कि है एनकोडिंग। जी हाँ दोस्तों, आज के वीडियो में हम एनकोडिंग के बारे में जानने वाले हैं कि एनकोडिंग क्या होता है, उसमें कौन-कौन से टाइप्स के अलग-अलग एनकोडिंग होते हैं, जैसे कि URL encoding हो गया, base64 encoding हो गया, ये सारी चीज़ें सीखने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों, चलते हैं लैपटॉप की स्क्रीन के ऊपर और सीखते हैं एनकोडिंग के बारे में, URL encoding के बारे में, उसे कैसे कर किया जाता है, एनकोडिंग कैसे होता है, उसे समझते हैं। लेकिन दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो नीचे दिए गए सब्सक्राइब बटन पे क्लिक करके बाजू में दिए गए बेल आइकन को दबा के ऑल पे क्लिक करना बिल्कुल मत भूलिए, ताकि ऐसी ही नॉलेजेबल वीडियोस आपको मिलती रहे और आप ऐसे ही ethical hacking bug bounty सीखते रहे।
तो चलिए दोस्तों, आ चुके हैं हम अपने लैपटॉप की स्क्रीन के ऊपर और आज के वीडियो में जैसे कि मैंने आपको बताया, हम लोग सीखने वाले हैं एनकोडिंग के बारे में और स्पेसिफिकली जो देखने वाले हैं वो URL encoding के बारे में, ठीक है।
और दोस्तों
तो चलिए सबसे पहले मैं आपको नोटपैड में दिखा देता हूँ। यहाँ पे मैंने कुछ क्वेश्चंस जो है वो लिख के रखे हैं और उसके आ, मैं बारे में आपको समझाऊंगा। तो सबसे पहले समझते हैं कि एनकोडिंग क्या होता है, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पे एनकोडिंग का मतलब होता है कि एक प्रोसेस, यानी कि process of converting a data into a format, मतलब जो डेटा है हमारे पास उस डेटा को ऐसे फॉर्मेट में कन्वर्ट करना जो कि दूसरे सिस्टम्स द्वारा यूज़ हो सके, एक से दूसरे सिस्टम द्वारा यूज़ हो सके, ऐसे फॉर्म में कन्वर्ट करने की जो प्रोसेस है उसे हम कहते हैं एनकोडिंग, ठीक है दोस्तों। मान लीजिए आपके पास कुछ डेटा है, साइबर नाम का जो वर्ड है, ठीक है, इस वर्ड को दूसरे फॉर्मेट में कन्वर्ट करना, मान लीजिए इसे मैं रिवर्स में कन्वर्ट कर कर देता हूँ आर ई बी वाई सी। ये सिर्फ मैंने एक सिंपल सा एग्जांपल दिया, हालांकि एनकोडिंग जो है वो इतने सिंपल तरीके से नहीं होता है। तो मैंने यहाँ पे क्या किया कि इस साइबर वर्ड को सिंपली रिवर्स करके लिख दिया। तो मैंने ये मान लीजिए एक सिंपल टाइप का एनकोडिंग किया जिससे कि मैं और कहीं पे इसे यूज़ कर सकूं, ठीक है। तो एनकोडिंग मतलब मान लीजिए सिर्फ कोई एक प्रकार के डेटा को दूसरे फॉर्म में कन्वर्ट करना, उसे हम उस प्रोसेस को एनकोडिंग कहेंगे। अब यहाँ पे सवाल आता है कि एनकोडिंग जो है कौन-कौन सी फील्ड में होता है। तो यहाँ पे सिंपली दो फील्ड में ज़्यादातर एनकोडिंग यूज़ होता है, एक तो कंप्यूटिंग फील्ड में और दूसरा है इलेक्ट्रॉनिक्स फील्ड में, ठीक है दोस्तों। तो कंप्यूटिंग फील्ड में जैसे कि आपको पता है जो हमारा डेटा ट्रांसमिट हो रहा होता है ओवर द इंटरनेट, या फिर मान लीजिए वेब पेज में, एप्लीकेशंस में, कहीं पे भी, उसे एनकोडिंग करने का जो प्रोसेस होता है उसे कंप्यूटिंग के अंदर एनकोडिंग बोलते हैं। और अगर इलेक्ट्रॉनिक्स की बात करें तो इलेक्ट्रॉनिक्स के अंदर जो सिग्नल्स होते हैं, जो एनालॉग सिग्नल्स को डिजिटल सिग्नल्स में कन्वर्ट करना, उसे हम इलेक्ट्रॉनिक्स फील्ड के अंदर एनकोडिंग कहते हैं। ठीक है दोस्तों, तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं और जानते हैं कि कौन-कौन सी एनकोडिंग टेक्निक्स होती हैं। ठीक है, टाइप्स ऑफ एनकोडिंग टेक्निक्स क्या होती है। मान लीजिए एनकोडिंग टेक्निक है, ठीक है, एक टेक्निक है, दूसरी टेक्निक है, तीसरी टेक्निक है, तो ऐसी कितनी टेक्निक्स है, उनके टाइप्स क्या है, उसके बारे में जानते हैं। तो यहाँ पे मेनली एनकोडिंग के दो टाइप्स होते हैं। ये देखिए यहाँ पे मैंने क्वेश्चन लिखा है, what are the type of encoding techniques. तो यहाँ पे मेनली दो टाइप की एनकोडिंग टेक्निक्स हैं। पहली एनकोडिंग टेक्निक है जो कि character encoding करता है। character encoding यानी कि यहाँ पे हमारा जो भी मान लीजिए ए बी सी डी जो भी हम लिखते हैं, ए बी सी डी, फिर स्पेशल कैरेक्टर्स लिखते हैं, ठीक है, सिंगल कोट हो गया, डबल कोट हो गया, less than greater than symbol हो गया, स्लैश हो गया, ये सारे जो सिंबल्स, फिर ए बी सी डी, यानी कि जो भी कैरेक्टर्स हम लिखते हैं उन कैरेक्टर्स को एनकोड करने की टेक्निक को character encoding टेक्निक कहते हैं। और दूसरी जो हमारी एनकोडिंग टेक्निक है वो हमारी इमेज, ऑडियो और वीडियो एनकोडिंग टेक्निक, जिसमें कि हम जो हमारी इमेज हैं, ठीक है, पिक्चर्स फाइल हैं, फिर ऑडियो फाइल्स हैं, वीडियो फाइल्स हैं, उनको एनकोडिंग करते हैं, तो उसे हम कहते हैं image audio video encoding technique. ठीक है, तो ये दो प्रकार की एनकोडिंग टेक्निक्स है। अब यहाँ पे एक मेन चीज़ आती है कि character encoding. character encoding एक टाइप से नहीं होता, बहुत सारे टाइप से character encoding किया जाता है। जैसे कि हो गया html encoding हो गया, url encoding हो गया, base64 encoding हो गया, इन सारी तरीकों से कैरेक्टर्स को एनकोड किया जाता है दोस्तों। तो मेनली इस character encoding के भी कुछ टाइप्स हैं, उनके बारे में जानेंगे। अगर हम बात करें तो मेनली सिक्स टाइप्स हैं character encoding के, जो कि मैं आपको आगे बताता हूँ। ये देखिए यहाँ पे what are the types of character encoding. यहाँ पे हमने सीखा कि एनकोडिंग टेक्निक्स कौन कौन सी है, तो वो दो है, एक तो है character encoding, दूसरी है इमेज ऑडियो वीडियो एनकोडिंग। अब character encoding के अंदर भी कुछ एनकोडिंग टाइप्स हैं कि कैरेक्टर्स को भी किस किस तरीके से हम एनकोड कर सकते हैं। उसके लिए छह टाइप के character encoding है। तो पहला होता है html encoding, दूसरा होता है url encoding, फिर यूनिकोड एनकोडिंग करते हैं, base64 encoding करते हैं, हेक्स एनकोडिंग करते हैं और आस्की एनकोडिंग करते हैं। तो ये छह टाइप्स के character एनकोडिंग्स होते हैं, जिसे कि हम यूज़ करके हमारा जो डेटा है उसे अलग-अलग तरीके से एनकोड कर सकते हैं दोस्तों।
अब यहाँ पे सवाल आता है कि एच टी एम एल encoding क्या होता है, URL encoding क्या होता है, यूनिकोड encoding क्या होता है। तो एक एक करके मैं आपको समझाता हूँ कि एच टी एम एल एनकोड जो होता है वो एच टी एम एल के जो पेजेस होते हैं, वेबसाइट के पेजेस देखे होंगे आपने जो कि एच टी एम एल में बनाए हुए होते हैं, उन पेजेस को प्रॉपर फॉर्मेट में डिस्प्ले करने के लिए वो जो यूज़ होता है वो H T M L encoding use होता है। तो जब हम वेब ब्राउज़र को बताते हैं कि ये हमारा वेब पेज है, तो वेब ब्राउज़र उस एनकोडिंग की मदद से समझ पाता है कि ये एच टी एम एल encoding किया हुआ कोड है और इससे मुझे ऐसे प्रॉपर फॉर्मेट में डिस्प्ले करना है अपने अंदर। तो वहाँ पे H T M L encoding use होता है। अब यहाँ पे सेकंड आता है हमारा URL encoding. URL का मतलब यहाँ पे होता है यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर। आपने किसी भी ब्राउज़र के अंदर ऊपर जो आपका वेबसाइट का नाम, उसके बाद स्लैश करके जो भी आ, सारा कुछ होता है उसे हम URL कहते हैं। और URL encoding को करने के लिए जो URL के अंदर जो भी कैरेक्टर्स यूज़ होते हैं उनको हम डिफरेंट डिफरेंट तरीके से एनकोड करते हैं। उनको एक स्पेसिफिक कोड दिया हुआ होता है, एक प्री डिफाइंड कोड है, उनको यूज़ किया जाता है URL encoding के दौरान। वो मैं आपको आगे बताता हूँ कि किस चीज़ के लिए, कौन से लेटर के लिए या कौन से सिंबल के लिए क्या URL एनकोड यूज़ किया होता है, क्या URL एनकोड डिफाइन किया हुआ होता है, मैं मैं वो आपको आगे बताता हूँ। तो इसी तरीके से URL encoding का मतलब यहाँ पे ये होता है कि उन कैरेक्टर्स जो होते हैं, जो URL में हमारे कैरेक्टर्स लिखे हुए होते हैं, उन कैरेक्टर्स को ऐसे फॉर्मेट में कन्वर्ट करना जो कि इंटरनेट के ऊपर हम उसे ट्रांसमिट कर पाए। मान लीजिए कोई URL है, उस वो URL में क्या होगा, वो URL जो है वो इंटरनेट पे अपना डेटा ट्रांसमिट करेगा वो URL के थ्रू। तो URL में कभी-कभार कुकीज़ भी स्टोर की हुई होती है, कुछ पैरामीटर्स वैल्यूज़ जा रही होती है, उनको एनकोड करके अगर हम यूज़ करते हैं तो वो इजीली इंटरनेट पे जो है उस फॉर्मेट में हम उसे इजीली ट्रांसमिट कर सकते हैं इंटरनेट के ऊपर। उस इसीलिए हम URL encoding का यूज़ करते हैं। अब यहाँ पे जो सारे कैरेक्टर्स हैं उन्हें प्री डिफाइंड कुछ सिंबल्स या फिर कह सकते हैं कि परसेंटेज और उसके पीछे आ, कुछ हेक्साडेसिमल नंबर से डिफाइन किया जाता है ताकि उन्हें URL encoding के तौर पर यूज़ किया जा सके। तो इसी तरीके से URL encoding किया जाता है। मैं आपको एग्जांपल भी दिखाऊंगा कि URL encoding क्या है। तो चलिए दोस्तों, अब हम फोकस करते हैं यहाँ पे URL encoding के ऊपर। बाकी के जो encoding है उसमें हम डिटेल में नहीं जाएंगे क्योंकि इस वीडियो में हम फोकस कर रहे हैं URL encoding के ऊपर। URL encoding क्या होता है और कैसे कैसे URL encoding हो, होता है। हम कैसे, अगर मान लीजिए कोई वेबसाइट पे हम अटैक कर रहे हैं, कोई वेबसाइट में वल्नरेबिलिटीज़ फाइंड कर रहे हैं, बग फाइंड कर रहे हैं, तो वहाँ पे हम URL encoding का यूज़ कैसे करेंगे उसके बारे में हमें नॉलेज लेनी है तो URL encoding पे के ऊपर हम फोकस करेंगे। तो यहाँ पे देखिए कुछ कैरेक्टर सेट्स और उनके सामने उनका URL encoding दिया हुआ है। ये प्री डिफाइन है, आपको यहाँ पे कोई चीज़ याद रखने की ज़रूरत नहीं है। मान लीजिए यहाँ पे नल कैरेक्टर है, ठीक है, तो नल कैरेक्टर का URL एनकोड यहाँ पे होता है परसेंटेज और ज़ीरो ज़ीरो। मान लीजिए यहाँ पे कहीं पे भी परसेंटेज और उसके बाद कोई हेक्साडेसिमल वैल्यू आपको मिलती है तो वहाँ पे आप देख के पता चलना चाहिए कि यहाँ पे ये URL एनकोडेड वैल्यू है, ठीक है। स्टार्ट ऑफ हेडर अगर होता है, SOH होता है तो परसेंटेज ज़ीरो वन यूज़ किया जाता है। स्टार्ट ऑफ टेक्स्ट होता है तो परसेंटेज ज़ीरो टू यूज़ किया जाता है। ऐसे ही अगर हम ए बी सी डी के जैसे कैरेक्टर्स की बात करें तो देखिए यहाँ पे स्पेशल सिंबल्स, यहाँ पे स्पेस, जहाँ पे भी URL के अंदर जहाँ पे भी अगर स्पेस का यूज़ किया गया होगा वहाँ पे ये देखिए परसेंटेज टू ज़ीरो का यूज़ किया गया होगा, ठीक है। उस, उसी तरह जैसे कि एक्सक्लेमेशन का अगर यूज़ किया गया होगा तो परसेंटेज टू टू वन का यूज़ किया गया होगा, डबल कोट का यूज़ किया गया होगा तो percentage two two U R L encoded value आती है। फिर आपने कॉमनली जहाँ पे कहीं पे देखा होगा अगर फॉरवर्ड स्लैश अगर हम लगाते हैं तो उसका URL एनकोडेड वैल्यू होता है परसेंटेज टू एफ। तो ये सारी चीज़ें आपको याद रखने की ज़रूरत नहीं है दोस्तों, आपको सिर्फ देख के पता चलना चाहिए कि ये URL एनकोडेड है और हमें इसे कोई पेलोड लगाना है तो भी हम URL एनकोड करके इसे लगा सकते हैं। मान लीजिए कहीं पे कॉलन का यूज़ किया गया होगा तो परसेंटेज थ्री ए, सेमी कॉलन का यूज़ किया गया तो परसेंटेज थ्री बी, और लेस देन ग्रेटर देन जो कि हम स्क्रिप्ट टैग में जनरली लगाते हैं कि स्क्रिप्ट टैग अगर हमें यूज़ करना है, एक्सेस अगर हम कहीं पे फाइंड कर रहे हैं क्रॉस साइट स्क्रिप्टिंग और हम स्क्रिप्ट टैग का यूज़ करते हैं और उस पेलोड को हम अगर URL एनकोड करके यूज़ करेंगे तो लेस देन और ग्रेटर देन सिंबल की जगह हम परसेंटेज थ्री सी और परसेंटेज थ्री ई लगा के उसे यूज़ कर सकते हैं ताकि हमारा जो पेलोड है वो URL एनकोड हो और आ, हम जो काउंटर मेजर्स हैं वेबसाइट पे लगाए हुए उसे बाईपास करके हम जो है हमारा अटैक सक्सेसफुल रन कर पाए। ऐसे ही अगर ए बी सी डी यहाँ पे यूज़ किया गया होगा तो उसके लिए जो ये सारी URL एनकोडेड वैल्यूज़ हैं उन्हें हम अल्टरनेटिव के तौर पर यूज़ कर सकते हैं अपने अटैक को जो है एग्जीक्यूट करने के लिए। ऐसी पूरी ये टेबल दी गई है, तो आप अगर इंटरनेट पे सर्च करेंगे तो आपको ये टेबल आसानी से मिल जाएगी। हालांकि आपको याद रखने की ज़रूरत नहीं है। ऑटोमेटिक टूल्स भी बहुत सारे इंटरनेट पे अवेलेबल हैं जहाँ पे आप URL एनकोड अपनी टेक्स्ट या अपना जो कुछ भी है वो डाल के आप URL एनकोड कर सकते हैं। अगर आपको देखना है तो मैं आपको दिखा देता हूँ कि URL एनकोड जो है वो कैसे करते हैं, डिकोड कैसे करते हैं यूआरएल एनकोडेड वैल्यू को। चलिए दोस्तों, मैं आपको यहाँ पे थोड़ा सा URL encoding दिखा देता हूँ कैसे होता है, क्या हम उसे डिकोड करेंगे तो क्या होगा और कहाँ से हम ऑनलाइन encoding decoding कर सकते हैं। तो मान लीजिए यहाँ पे हम कोई यूआरएल ओपन करते हैं, मान लीजिए question mark P sorry P H P, यहाँ पे मान लीजिए हम सर्च करते हैं dot P H P question mark I D equals to और करके सर्च करते हैं। और ऐसे मतलब ये एसक्यूएल इंजेक्शन के जो कोड्स होंगे वहाँ पे हमें ज़्यादातर यू आर एल एनकोडेड मिल जाएगी वैल्यूज़। वन करके हम करते हैं यहाँ पे। तो मान लीजिए ये जो एक वेबसाइट है उसके ऊपर हम जाते हैं, या फिर या फिर मान लीजिए यहाँ पे ये वेबसाइट पे जाते हैं और यहाँ पे देखिए अगर हम यहाँ पे हमारा जो मेलिशियस इनपुट है, या मान लीजिए हम यहाँ पे सिंगल कोट डालते हैं और एंटर करते हैं तो ये देखिए परसेंटेज 27 यहाँ पे आया था, हमें दिख रहा था परसेंटेज 27, ठीक है। तो वो जो परसेंटेज 27 हमें यहाँ पे दिखा था, हालांकि अभी नहीं दिख रहा है, मैं दूसरी वेबसाइट पे ट्राई करता हूँ। यहाँ पे ये देखिए पर्स यहाँ पे भी परसेंटेज 27 नहीं दिख रहा है। एक मिनट, जहाँ पे प्रॉपर दिखेगा मैं आपको वहाँ पे दिखा देता हूँ ताकि आप समझ सके कि यूआरएल एनकोड क्या होता है, ठीक है। ये देखिए मैंने सिंगल कोट डाला और यहाँ पे ओके, यहाँ पे भी अभी परसेंटेज 27 नहीं दिख रहा है। तो यहाँ पे परसेंटेज 27 का जब हम एंटर करते हैं तो ये देखिए यहाँ पे परसेंटेज 27 थोड़ी देर के लिए दिख रहा है। तो परसेंटेज 27 का अगर हम वैल्यू देखें तो ये देखिए यहाँ पे परसेंटेज 27 मतलब सिंगल कोट है, उसका एनकोडेड वैल्यू। तो परसेंटेज 27 का जो डिकोडेड वैल्यू है वो सिंगल कोट है, इसलिए हम यहाँ पे अगर सिंगल कोट डाल रहे हैं तो वो यूआरएल एनकोड होके हमें यहाँ पे परसेंटेज 27 दिख रहा है, ठीक है। तो मान लीजिए आपके पास कोई वैल्यू है, अगर आपको उसे एनकोड करना है और यूज़ करना है अपने पेलोड के तौर पे किसी वेबसाइट के ऊपर, तो आप कैसे करेंगे? तो हम गूगल में सर्च करेंगे URL encoding ऑनलाइन, ठीक है, URL encoding ऑनलाइन, और बहुत सारे एनकोडर्स आपको मिल जाएंगे जो आपको URL encode, URL decode करके भी आपको देंगे। तो यहाँ पे मैं दो वेबसाइट्स ओपन कर लेता हूँ। यहाँ पे मैंने सिर्फ पेलोड डाल दिया और यहाँ पे मैं एनकोड पे क्लिक करूँगा तो ये देखिए U U U T F eight character set के अंदर मुझे ये यूआरएल एनकोड करके दे, दे रहा है। देखिए परसेंटेज थ्री सी यानी कि लेस देन साइन, उसके बाद स्क्रिप्ट हमारा word, percentage three E sorry परसेंटेज थ्री ई यानी कि यहाँ पे ग्रेटर देन, उसके बाद अलर्ट परसेंटेज टू एट, ठीक है, यानी कि opening bracket one closing bracket percentage two nine three C two F, sorry three C two F script two F यानी कि स्लैश। तो ये हमारा पेलोड जो है वो यूआरएल एनकोड हो गया और अब हम इसे किसी भी वेबसाइट के ऊपर जहाँ पे हमें एक्सेस फाइंड करना है उसे वहाँ पे इस पेलोड को हम वहाँ पे डाल के इसे हम यूज़ कर सकते हैं एज ए पेलोड। मान लीजिए अब यहाँ पे ये पेलोड नहीं चलता है तो हमें इसे दूसरी बार एनकोड करना है, तो वो कैसे करेंगे? मान लीजिए इसे ही हम कॉपी कर लेते हैं, यहाँ पे डाल देते हैं और फिर से यहाँ पे एनकोड पे क्लिक करेंगे तो ये जो हमने वैल्यू डाली उसी को हमने री एनकोड किया। इसी तरीके से दूसरे एनकोडर्स भी यहाँ पे है और मान लीजिए आपको इसी एनकोडेड वैल्यू कहीं पे आपको एनकोडेड वैल्यू मिल रही है, ठीक है, मान लीजिए ये एनकोडेड वैल्यू है, ये जो सिलेक्ट कर रहा हूँ मैं वो एनकोडेड वैल्यू है, आपको किसी यूआरएल के अंदर मिल रही है, उसे आपको डिकोड करना है। तो आज ऐसे ही कोई URL encoder decoder पे आप जाइए और वहाँ पे अपना जो वैल्यू है वो पेस्ट कीजिए, डिकोड पे क्लिक कीजिए तो ये देखिए मुझे डिकोड करके एक बार डिकोड करके ये मिल चुका है। एक और बार मैं डिकोड पे क्लिक करता हूँ तो ये देखिए यहाँ पे मुझे मेरा ओरिजिनल जो पेलोड था वो यहाँ पे मुझे मिल चुका है। तो आप इस तरीके से यूआरएल एनकोड डिकोड कर सकते हैं। आपको ऑनलाइन भी बहुत सारे एनकोडर डिकोडर्स मिल जाएंगे। तो आप इसी तरीके से ईजीली, आपको कुछ भी याद रखने की ज़रूरत नहीं है, आप इजीली ऑनलाइन जाके एनकोड डिकोड कर सकते हैं यूआरएल एनकोड डिकोड। अब मान लीजिए आपको ऑनलाइन जाके यूआरएल encoding decoding नहीं करना है, burp suite में ही आपको यूज़ करना है। आप burp suite use कर रहे हैं अपने किसी टारगेट को एक्सप्लॉइट करने के लिए और उसमें आपको यूआरएल एनकोड डिकोड की ज़रूरत पड़ रही है, तो आप कैसे करेंगे? तो ये देखिए हम आ गए हैं burp suite के ऊपर और मान लीजिए आपको आ, किसी पेलोड को आप एग्जीक्यूट कर रहे हैं, आप इंट्रूडर में हैं, कहाँ पे आप कहीं पे आप पेलोड एग्जीक्यूट कर रहे हैं। मान लीजिए आपने कोई पोजीशन सेट करी, यहाँ पे P3 और P4 जो है वहाँ पे आपने पोजीशन सेट करी है और वहाँ पे आप पेलोड जो लगा रहे हैं उनको आपको पेलोड को जो आप मान लीजिए पेलोड जो लगा रहे हैं उसे आपको यूआरएल एनकोड करके यूज़ करना है, ठीक है, पेलोड को एनकोड करके यूज़ करना है। तो आप कैसे करेंगे? आपको सिर्फ पेलोड ऑप्शन में जाना है, यहाँ पे अपने पेलोड सेट करने हैं और लास्ट में अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है पेलोड encoding और यहाँ पे लिखा है this setting can be used to URL encode the selected characters within the final payload.
For safe transmission without HTTP request, यानी कि आप जो पेलोड लगाएंगे उसको अगर आपको यूआरएल एनकोड करके भेजना है तो आप अगर आप ये टिक लगा देंगे तो ये देखिए ये जो सारे कैरेक्टर्स यहाँ पे डाले हुए हैं वो सारे कैरेक्टर्स जो है ऑटोमेटिकली यूआरएल एनकोड होके जाएंगे आपके पेलोड में। आपके पेलोड में मान लीजिए इसमें से कोई भी कैरेक्टर है, मान लीजिए यहाँ पे मैं पेलोड डालता हूँ स्क्रिप्ट टैग वाला, स्क्रिप्ट टैग वाला अगर मैं यहाँ पे पेलोड डालता हूँ और मेरा पेलोड अगर जब एग्जीक्यूट होगा तो ऑटोमेटिकली यहाँ पे ये जो मेरे पेलोड में जो भी सिंबल्स होंगे वो सारे यहाँ पे वो जो है यूआरएल एनकोड करके भेजेगा। तो मुझे स्पेशली यूआरएल एनकोड करने की यहाँ पे ज़रूरत नहीं पड़ेगी, मुझे सिर्फ ये एक टिक मार्क करना है, मुझे यूआरएल एनकोड करना है या नहीं करना है। नहीं करना है तो मैं अनटिक रखूँगा और करना है तो टिक रखूँगा। यहाँ पे सिंपल तरीके से आपको कहीं भी जाने की ज़रूरत नहीं है, सिंपल तरीके से आप अपने पेलोड को यूआरएल एनकोड करके जो है वो एग्जीक्यूट करवा सकते हैं और जो रिजल्ट है वो देख सकते हैं। और यहाँ पे burp suite के अंदर एक और टैब है जो कि है डिकोडर का टैब। यहाँ पे भी आप अपने जो कैरेक्टर्स हैं उन्हें डिफरेंट डिफरेंट encoding में एनकोड डिकोड कर सकते हैं। ये देखिए, मान लीजिए यहाँ पे मैं वही टेक्स्ट डालता हूँ, ये देखिए मैंने एनकोडेड टेक्स्ट डाली है, ठीक है। अगर मुझे उसे डिकोड करना है और मुझे डिकोड करना है यूआरएल डिकोड के अंदर, ठीक है, decode as a URL decoder, तो ये देखिए यहाँ पे मेरा जो है वो यूआरएल में डिकोड हो गया। ये वैल्यू ये मेरी नीचे यूआरएल डिकोड हो गई। अब इसे फिर से मैं यूआरएल डिकोड करता हूँ तो मेरा ओरिजिनल पेलोड ये देखिए डिकोड होके यहाँ पे मुझे ओरिजिनल पेलोड मिल गया है। अगर आपको कहीं ऑनलाइन कहीं पे नहीं जाना है, burp suite में ही encoding decoding करना है तो इस तरीके से आप कर सकते हैं। और मान लीजिए इसी ओरिजिनल पेलोड को मुझे एनकोड करना है यूआरएल एनकोड, तो मैं यहाँ पे सिंपली एनकोड पे एनकोड एज पे जाऊंगा और यहाँ पे मैं यूआरएल एनकोड सिलेक्ट करूंगा। ये देखिए मेरा जो पेलोड है वो यूआरएल एनकोड हो चुका है। तो इस तरीके से दोस्तों आप यूआरएल encoding को यूज़ कर सकते हैं जब आप किसी वेबसाइट के ऊपर अटैक ट्राई कर रहे हैं और जब आपको जो अपना पेलोड है वो यूआरएल एनकोड करके यूज़ करना होता है। इस तरीके से आप यूआरएल एनकोड के अलावा भी और भी इसमें burp suite में बहुत सारे encoding decoding दिए हैं, जैसे कि HTML, base64, ASCII, hex, ये जो भी हमने बात की वो सारे encoding decoding यहाँ पे दिए हुए हैं। तो उसको आपको कुछ अलग से याद रखने की या कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। आप सिंपली अपना जो कैरेक्टर सेट है, यानी कि अपना जो पेलोड है या जो भी है, वो आप यहाँ पे डालिए। आपको जो भी करना है, एनकोड करना है तो एनकोड कीजिए, डिकोड करना है डिकोड कीजिए और फिर उसे यूज़ कर सकते हैं आप। तो ये एक बहुत ही अच्छा चीज़ है जो डिकोडर टैब है burp suite के अंदर, उसे आप यूज़ कर सकते हैं और इसी तरीके से आप encoding decoding यूज़ कर सकते हैं, encoding decoding कर सकते हैं अपने पेलोड्स को, अपने यूआरएल्स को, अपने टारगेट यूआरएल्स के अंदर क्या चीज़ जा रही है। मान लीजिए एक आपका टारगेट वेबसाइट है, उसके अंदर यूआरएल में या फिर कोई रिक्वेस्ट के अंदर बहुत बड़ी चीज़ जा रही है जो कि यूआरएल एनकोड या base64 एनकोड होके जा रही है और उसको आपको समझना है कि ये चीज़ क्या है, तो आप उसे ये डिकोड करके समझ सकते हैं। base64 में डिकोड करके या फिर यूआरएल है तो यूआरएल में डिकोड करके आप समझ सकते हैं कि ये एक्चुअल में बैकएंड में क्या चीज़ जा रही है। तो इस तरीके से आप encoding decoding का यूज़ करके bug bounty में ज़्यादातर खेल सकते हैं और ज़्यादा बग्स फाइंड आउट करने में आपको बहुत हेल्प कर सकता है। तो आई होप दोस्तों कि ये जो encoding decoding मैंने आपको समझाया, URL encoding क्या होता है वो समझाया, एनकोडिंग के टेक्निक्स समझाए, एनकोडिंग के टाइप्स समझाए, वो आपको समझ में आ गए होंगे। तो आई होप कि दोस्तों आपको कुछ नया सीखने मिला होगा और आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा। तो इसी के साथ मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।
तो दोस्तों इसी के साथ आज के वीडियो में बस इतना ही। आई होप कि आज मैंने ये जो encoding के बारे में आपको सिखाया है वो आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा। दोस्तों अगर आपको कुछ समझ में नहीं आया है तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं आपके डाउट सॉल्व करने की कोशिश करूंगा। तो दोस्तों अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक हमारा ये वीडियो पहुंचे और वो लोग भी encoding के बारे में सीख सके। और दोस्तों अगर आपको हमारे इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी सवाल, कमेंट या फिर कोई भी सजेशन है आपके, तो आप हमें नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बता सकते हैं। दोस्तों इसी के साथ मिलता हूं मैं आपसे अगले वीडियो में ऐसे ही नॉलेजेबल एक और नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए good bye, take care and as always be aware, connect with care.